हेलो एवरीवन, मैं हूं kiran shahpuri और ये है आप लोगों के लिए अप्रैल 2021 की लव टैरो रीडिंग। सबसे पहले अगर अभी तक आपने इस चैनल को नहीं सब्सक्राइब किया तो प्लीज़ लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें। देखिए आपके लाइक्स, आपके कमेंट्स, आपकी सब्सक्रिप्शन बहुत मायने रखती है। और अगर आप डेली टैरो रीडिंग में इंटरेस्टेड हैं तो आप मेरा इंस्टा पेज भी विजिट कर सकते हैं, जिसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। और दूसरी बात, इस रीडिंग को आप किसी भी साइन के हिसाब से देख सकते हैं। Sun sign, moon sign, ascendant या फिर नाम के हिसाब से भी राशियां होती हैं, आप उसके अकॉर्डिंग भी इस रीडिंग को देख सकते हैं। और अगर आप मुझसे पूछेंगे तो मैं आपको यही कहूँगी कि जिस साइन को आप अभी तक फॉलो करते आए हैं, जिस साइन के हिसाब से अभी तक आप अपनी रीडिंग्स को देखते आए हैं, सुनते आए हैं, आप उसी साइन को फॉलो करें। तो चलिए जी शुरू करते हैं अप्रैल 2021 की लव टैरो रीडिंग। तो चलिए Pisces, आप लोगों के लिए देखें कि अप्रैल 2021 में आपकी लव लाइफ कैसी रहेगी। तो मेरे पास यहाँ पे तीन सेट ऑफ कार्ड्स हैं। फर्स्ट सेट में हम आपकी एनर्जीज देखेंगे, सेकंड सेट में आपके Partner की एनर्जीज देखेंगे और थर्ड सेट में हम देखेंगे कि फाइनली अप्रैल मंथ में क्या हो रहा है। तो आपसे शुरू करते हैं Pisces, और आपके लिए यहाँ पे सबसे पहला कार्ड मुझे दिख रहा है five of inspiration. Five of inspiration tarot में कॉन्फ्लिक्टिंग एनर्जीज़ की बात करता है और कुछ ऐसी ही एनर्जीज़ आपकी या तो कुछ टाइम से हैं या अप्रैल स्टार्टिंग में रह सकती हैं। और ये जनरल रीडिंग है तो सबके लिए थोड़ा-थोड़ा डिफर कर सकता है। कुछ लोगों के लिए ये कॉन्फ्लिक्ट इंटरनल रह सकती है, जहाँ पे या तो किसी चीज़ को लेके आप दुविधा में हैं या फिर you know आप डिसाइड नहीं कर पा रहे हैं, किसी लेवल पे एक इरिटेशन, एक फ्रस्ट्रेशन है। और कुछ लोगों के लिए ये कॉन्फ्लिक्टिंग एनर्जीज एक्सटर्नल रह सकती हैं, जहाँ पे किसी सिचुएशन, किसी सर्कमस्टांसेस की वजह से आप परेशान हो रहे हैं। और कुछ लोगों के लिए हो सकता है कि Partner के साथ व्यूज़ नहीं मैच कर रहे, Partner के साथ आर्ग्यूमेंट्स हो रहे हैं, कुछ इश्यूज हो रहे हैं, इसलिए अगेन मैं कहूँगी कि किसी लेवल पे आप परेशान हो रहे हैं। और देखिए डीपर लेवल के लिए यहाँ पे heart and lockdown on farewell के भी कार्ड्स हैं और ये दोनों कार्ड्स मुझे कह रहे हैं कि शायद आप कुछ चीज़ों को एंड करके आगे बढ़ना चाह रहे हैं, या मैं कहूँगी कि कुछ चीज़ों को टाटा बाय बाय करना चाह रहे हैं। ये सबके लिए डिफ़र कर सकता है। कुछ Pisces के लिए हो सकता है कि अपने बिलीफ सिस्टम या अपने थॉट्स की वजह से आप परेशान हो रहे हैं और आपको लग रहा है कि भाई इन थॉट्स को लेट गो करना पड़ेगा अगर आप खुश रहना चाहते हैं या अगर आप चाहते हैं कि ये Relationship बेटर हो। कुछ लोगों के लिए कोई लोग हो सकते हैं, कोई उनका फैमिली मेम्बर या फ्रेंड सर्कल में कोई इंसान हो सकता है, और कुछ लोगों के लिए उनके Partner ये Relationship ही हो सकता है जिसको Pisces आप टाटा बाय बाय करके आगे बढ़ना चाह रहे हैं। और देखिए यहाँ पे हार्ट एंड लॉकडाउन का भी कार्ड है और ये कार्ड भी वही चीज़ बोलता है कि अपने दिल पे ताला लगाना चाह रहे हैं आप या लगा रहे हैं, जहाँ पे अपनी फीलिंग्स को, अपनी इमोशंस को आप नहीं महसूस करना चाह रहे हैं। और देखिए सबके लिए डिफरेंट रीजंस हो सकते हैं और सबकी डिफरेंट सिचुएशंस हो सकती हैं और शायद इसीलिए देखिए यहाँ पे four of emotions and hermit reverse के कार्ड्स मुझे कह रहे हैं कि आप एक्टिवली किसी भी चीज़ में अपने आप को इन्वॉल्व नहीं कर रहे हैं, आप एक्टिवली किसी भी चीज़ में पार्टिसिपेट नहीं कर रहे हैं, कहीं आप बैक स्टेप ले रहे हैं, कहीं आप चीज़ों से विड्रॉ कर रहे हैं, आप थोड़ा सा टाइम एंड स्पेस अपने लिए चाह रहे हैं और कहीं एक बोर्डम, एक मोनोटनस सी एनर्जीज भी मिड ऑफ अप्रैल के बाद या अप्रैल में रह सकती हैं। अगेन मैं कहूँगी किसी चीज़ में मन नहीं लग रहा है, किसी चीज़ को आप एंजॉय नहीं कर पा रहे हैं। और देखिए डीपर लेवल के लिए यहाँ पे एग्जॉटिक एक्टिवेशन का भी कार्ड है एंड ये कार्ड कहता है कि एंड ऑफ अप्रैल में कहीं बहुत ज़्यादा एक फीलिंग्स, इमोशंस आप अपने Partner के लिए महसूस कर रहे हैं, एक फिज़िकल इंटीमेसी भी किसी लेवल पे आप अपने Partner से चाहते हुए दिख रहे हैं। और देखिए फिज़िकल इंटीमेसी एक ही तरीके की नहीं होती, कभी-कभी हम अपने Partner को टच करना चाहते हैं, उनको फील करना चाहते हैं, हग करना चाहते हैं, तो कुछ ऐसी सी you know आपकी डिज़ायर्स दिख रही हैं। और सरफेस लेवल पे अगेन मैं कहूँगी आप इतने इनिशिएटिव्स नहीं ले रहे हैं, आप आगे नहीं बढ़ रहे हैं। और यहाँ पे फाइव ऑफ इंस्पिरेशन का कार्ड बहुत ही क्लियरली कह रहा है कि कुछ कॉन्फ्लिक्टिंग एनर्जीज़ हैं जिसकी वजह से अगेन मैं कहूँगी कि आप थोड़ा सा उदास, थोड़ा सा परेशान भी हो रहे हैं। और अब देखते हैं Pisces की आपके Partner की क्या एनर्जीज़ हैं। तो आपके Partner के लिए देखिए यहाँ पे सबसे पहला कार्ड मुझे दिख रहा है एस ऑफ वॉइसेस, और ये कार्ड बहुत ही क्लियरली मुझे कह रहा है कि आपके Partner किसी चीज़ को लेके नेगेटिव फ्रेम ऑफ माइंड में रह सकते हैं, कहीं थोड़ी सी पेसिमिस्ट एनर्जीज उनकी दिख रही हैं और हंड्रेड परसेंट कहीं वो भी किसी चीज़ को लेकर रहते हुए नहीं दिख रहे हैं। बहुत ज़्यादा चीज़ों को लॉजिकली एनालाइज कर रहे हैं, बहुत ज़्यादा माइंड से चल रहे हैं। और देखिए Pisces होता भी है जब हम किसी चीज़ के बारे में बहुत ज़्यादा सोचते हैं तो हम और ज़्यादा परेशान होते हैं और उसी तरीके के थॉट्स भी हमें आने लगते हैं। कुछ Pisces के लिए हो सकता है कि देखिए आपकी एनर्जीज ऐसी हैं Pisces जिसकी वजह से एक नेगेटिव फ्रेम ऑफ माइंड उनका रह रहा है या वो चीज़ों को लॉजिकली एनालाइज कर रहे हैं और किसी लेवल पे परेशान भी हो रहे हैं। और देखिए डीपर लेवल के लिए वॉयलेट्स आर ब्लू यानी कि लॉयल्टी का card and trials of love का कार्ड कहता है कि उनको ऐसे लगता है कि भाई वो बहुत ही डेडिकेटेड तरीके से इस Relationship में रहे हैं, या मैं कहूँ कि बहुत ही डिवोटेड, बहुत ही लॉयल एनर्जीज उनकी रही हैं।
आपके लिए, इस Relationship के लिए। और हो सकता है कि अप्रैल मंथ में कहीं उनको ऐसा लग रहा है कि भाई आपकी तरफ से उनको वैसी वापसी नहीं मिली या सर्कमस्टांसेस ऐसे थे, सिचुएशन ऐसी थी जिसकी वजह से अगेन मैं कहूँगी जिस तरीके से वो चाहते हैं चीज़ें उस तरीके से इस Relationship में नहीं चल रही हैं और कहीं बहुत ज़्यादा एक थकावट भी वो महसूस कर सकते हैं। अगेन देखिए ये जनरल रीडिंग है तो सबके लिए डिफ़र कर सकता है। कुछ Pisces के Partner के लिए हो सकता है कि कोई सिचुएशन है, कोई सर्कमस्टांस है, कोई उनका ही फैमिली मेम्बर है, कोई आपका ही फैमिली मेम्बर है जिसकी वजह से कुछ इश्यूज इस Relationship में हैं और उस चीज़ को डील करते करते अब वो थक गए हैं, उनके अंदर और हिम्मत नहीं है और स्टैमिना नहीं है उस चीज़ को डील करने का। और कुछ Pisces के Partner के लिए हो सकता है कि भाई आपके साथ ही लॉयल तरीके से चलते चलते इतना ज़्यादा डेडिकेटेडली चलते चलते वो थक गए हैं और अगेन मैं कहूँगी कि अब उतनी हिम्मत नहीं है। और देखिए शायद इसीलिए यहाँ पे जस्टिस रिवर्स का कार्ड कहता है कि उनको ऐसा लग रहा है कि भाई जो भी हो रहा है कहीं वो ठीक नहीं हो रहा है, कहीं किसी लेवल पे इनजस्टिस हो रहा है, कहीं किसी लेवल पे एक अनफेयर चीज़ें इस Relationship में हो रही हैं। देखिए Pisces, कुछ लोगों के लिए हो सकता है कि आपके Partner को लग रहा है कि भाई आपकी तरफ से अनफेयर एनर्जीज हैं, कुछ Pisces के Partner को लग सकता है कि भाई उनकी तरफ से कुछ ऐसी अनफेयर चीज़ें रही हैं और दोनों ही सिनेरियो में वो इसको ठीक करना चाहते हैं, वो इन चीज़ों को रिजॉल्व करना चाहते हैं। देखिए यहाँ पे प्रपोजिशन का कार्ड है और ये कार्ड बहुत ही क्लियरली मुझे कह रहा है कि वो इनिशिएटिव्स लेना चाहते हैं, आगे बढ़ना चाहते हैं, जो भी मसले हो रहे हैं उनको रिजॉल्व करना चाहते हैं। और कुछ Pisces के लिए हो सकता है कि आपके Partner लिटरली आपको प्रपोज करना चाह रहे हैं। और अब देखते हैं Pisces की अप्रैल मंथ में क्या हो रहा है। तो देखिए अप्रैल मंथ के लिए यहाँ पे सबसे पहला कार्ड मुझे दिख रहा है म्यूज़ ऑफ मटेरियल्स। और म्यूज़ ऑफ मटेरियल्स कहीं मटेरियलिस्टिक चीज़ों की बात करता है, कहीं टैंजिबल चीज़ों की बात करता है, कहीं कमिटमेंट, स्टेबिलिटी, सिक्योरिटी की बात करता है। और कुछ ऐसा ही आप लोगों के Relationship में भी दिख रहा है, जहाँ पे अगेन मैं कहूँगी आप दोनों या आप दोनों में से कोई एक कमिटमेंट चाहते हैं, स्टेबिलिटी चाहते हैं। और डीपर लेवल के लिए देखिए यहाँ पे wings of love, guidance and protection का भी कार्ड है। और ये कार्ड कहता है कि इसी चीज़ों को लेके हो सकता है आप किसी से गाइडेंस ले रहे हैं, किसी से एडवाइस ले रहे हैं कि कैसे एक स्टेबिलिटी इस Relationship में लेकर आएँ। कुछ लोगों के लिए हो सकता है कि भाई आप ओवर प्रैक्टिकल, ओवर रियलिस्टिक तरीके से इस Relationship में चल रहे हैं और इसके सबके लिए डिफरेंट रीजंस हो सकते हैं। लेकिन यहाँ पे गाइडेंस एंड प्रोटेक्शन का कार्ड मुझे कहता है कि शायद आप दोनों या आप दोनों में से कोई एक किसी चीज़ से अपने आप को या इस Relationship को प्रोटेक्ट करना चाह रहे हैं, जिसकी वजह से अगेन मैं कहूँगी कि ओवर प्रैक्टिकल, ओवर रियलिस्टिक आप लोग हो रहे हैं।
और देखिए यहाँ पे मिड ऑफ अप्रैल के बाद के लिए पार्टनरशिप एंड लव लिरिक्स के भी कार्ड्स हैं और पार्टनरशिप का कार्ड बहुत ही क्लियरली मुझे कह रहा है कि आप दोनों के बीच में एक कंपेनियनशिप रह सकती है, आप दोनों के बीच में एक पार्टनरशिप, एक love feelings, emotions April month में रह सकती हैं। और कुछ लोगों के लिए हो सकता है कि अगेन मैं कहूँगी कि फ्यूचर की प्लानिंग कर रहे हैं, शादी चाह रहे हैं, या एक स्टेबिलिटी, एक सिक्योरिटी कैसे इस Relationship में लेकर आएँ उसके बारे में बहुत ज़्यादा सोच रहे हैं। और लव, प्यार, मोहब्बत तो आप दोनों ही एक दूसरे के लिए महसूस करते हुए दिख रहे हैं। और देखिए यहाँ पे hierophant reverse and page of inspiration reverse के भी कार्ड्स हैं। हेरोफेंट कहीं शादी की बात करता है, अगेन देखिए स्टेबिलिटी, सिक्योरिटी की बात करता है। क्योंकि ये कार्ड यहाँ पे रिवर्स है तो कुछ लोगों के लिए हो सकता है कि शादी से रिलेटेड कुछ इश्यूज़ हैं, स्टेबिलिटी से रिलेटेड कुछ इश्यूज़ हैं। और देखिए हेरोफेंट कहीं बहुत ही फिक्सेटेड थिंकिंग की बात करता है, कहीं एक कंजर्वेटिव थिंकिंग की भी बात करता है। तो हो सकता है आप दोनों या आप दोनों के फैमिली मेम्बर्स ऐसे हैं या सिचुएशंस ऐसी हैं जहाँ पे फिक्सेटेड थिंकिंग की वजह से शादी या स्टेबिलिटी में कुछ इश्यूज़ आ रहे हैं। और देखिए यहाँ पे पेज ऑफ इंस्पिरेशन रिवर्स का कार्ड कहता है कि आप दोनों या आप दोनों में से कोई एक मैच्योरिटी के साथ चीज़ों को नहीं डील कर रहे हैं, या तो ओवर एंथुजियास्टिक हो रहे हैं, ओवर एक्साइटेड हो रहे हैं, या फिर एंथुजियाज्म, एक्साइटमेंट बहुत ज़्यादा लो दिख रहा है। और देखिए Pisces आपके लिए यहाँ पे four of emotions and hermit reverse के कार्ड्स थे, तो आपके लिए तो दिख रहा है कि एक लो एक्साइटमेंट है, या मैं कहूँगी लो एंथुजियाज्म है, लो एनर्जीज में मिड ऑफ अप्रैल में खासकर आप रह सकते हैं। तो ये था Pisces आप लोगों के लिए अप्रैल 2021 की Love Tarot Reading. और अगर ये रीडिंग आपके साथ रेजोनेट करी है, आपको गाइडेंस मिली है, आपको आपके सवालों का जवाब मिला है, तो इस चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें।